अस्सलाम वालेकुम, वेलकम आप सभी का इस नई वीडियो में। तो अगर आप JKBOPEE Bsc Nursing, BSc paramedical या बीएससी टेक्नोलॉजी कोर्सेज का जो एंट्रेंस हमारा 2024 सेशन का है, यानी कि JKBOPEE का जो हमारा एंट्रेंस 2024 सेशन का, अगर आप उसकी तैयारी कर रहे हैं, 2024 में आप बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस देने वाले हैं जम्मू कश्मीर में, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो डाउट हर स्टूडेंट का होता है वो मैं इस वीडियो में आपको क्लियर करने वाला हूँ। हर स्टूडेंट का ये कहना होता है कि हम कहाँ से प्रिपेयर करें, कौन कौन से टॉपिक्स हम अच्छी तरह से पढ़ें, क्या हम टॉपिक्स को डीपली पढ़ें या ऊपर ऊपर से हम पढ़ें, तो वो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में डिस्कस करूंगा कि कहां से आपको पढ़ना चाहिए ताकि आपका स्कोर अच्छा रहे, और स्कोर आपका अच्छा रहेगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आपका कि आपकी अच्छे कॉलेज में यहाँ पे सिलेक्शन हो जाएगी। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए, इस वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना और उसके साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप या WhatsApp group दोनों ज्वाइन करके रख लेना, दोनों की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते और लिख देने यहाँ पे आप लोगों के बीएससी नर्सिंग के एंट्रेंस टेस्ट के बारे में। तो देखिए, अगर आप जम्मू कश्मीर में BSc nursing paramedical technology courses का कोई भी कोर्स करना चाहते हो, बीएससी नर्सिंग करना चाहते हो, पैरामेडिकल की कोई ब्रांच करना चाहते हो, टेक्नोलॉजी कोर्सेज की किसी भी ब्रांच में आप जाना चाहते हो, तो आपको पता है कि बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस आपको देना कंपलसरी है और उस एंट्रेंस के बेस पे आप लोगों को यहाँ पे कॉलेजेस अलाट होंगे। और जम्मू कश्मीर में बहुत सारे कॉलेजेस हैं, कुछ गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, कुछ प्राइवेट कॉलेजेस और कुछ सेमी गवर्नमेंट कॉलेजेस, जैसे बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी, सईद अली मुंतकवी कॉलेज, कुछ ऐसा करके नाम, एस एम कॉलेज। तो काफ़ी सेमी गवर्नमेंट है, काफ़ी प्राइवेट है और काफ़ी यहाँ पे गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं। तो हर स्टूडेंट का टारगेट होता है गवर्नमेंट कॉलेज, अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में उसकी सिलेक्शन हो जाए, क्योंकि अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में अगर आपको सिलेक्शन हो जाएगी तो वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि आपको जो है वो अच्छा सीखने को मिलेगा और आपकी लाइफ आगे चल के अच्छी यहाँ पे सेटल हो जाएगी। अगर आप किसी ऐसे वैसे कॉलेज में जाते हो एडमिशन करने, वहाँ पे आपको ना ही कुछ सीखने को मिलेगा, ना ही प्रैक्टिकली कुछ सीखने को मिलेगा और ना ही थ्योरेटिकली का तो वो तो कुछ फ़ायदा ही नहीं होता है उसको। तो जब आपको खुद पता नहीं होगा किसी जिस फील्ड में आप हो, अगर आपको उस फील्ड में अच्छी तरह से पढ़ाया नहीं जाएगा, अच्छी तरह से सिखाया नहीं जाएगा, तो आप आगे चल के पेशेंट्स की केयर क्या खाक कर लोगे और आपका आगे चल के फ्यूचर क्या बनेगा, खाक थोड़ी बनेगा आपका आगे चल के फ्यूचर। इसलिए ये जो 2 से 3 महीने आपके पास हैं, 2 से 3 महीने क्यों, आपके जून तक एग्जाम यहाँ पे होगा, 4-5 महीने आपके पास बचे हैं, तो इन 4-5 महीनों में आप अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल अच्छी तरह से दिन रात कर लो, क्योंकि ये 4-5 महीने आपके बहुत क्रूशल हैं। मैंने कल वाले वीडियो में भी बोला था आपको कि ये 4 महीने या ये 5 महीने जो हैं ये डिसाइड करेंगे आपका आगे चल के फ्यूचर। क्यों डिसाइड करेंगे? क्योंकि अगर आपको किसी अच्छे जीएमसी में एडमिशन हो जाता है, अच्छे जीएमसी में आपको अच्छी तरह से सीखने को मिलेगा और जब आपके पास प्रैक्टिकल नॉलेज अच्छी खासी है तो आप आसानी से किसी भी हॉस्पिटल में सेटल हो सकते हैं। और आगे चल के अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे, देने वाले हो या दे दोगे कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम, आपकी सिलेक्शन डन है। लेकिन उसके लिए आपको क्या काम करना पड़ेगा, ये जो 4 से 5 महीने, इन 4-5 महीनों में दिन रात आपको मेहनत करनी पड़ेगी। 5 महीने बहुत टाइम होता है। 5 महीने में अगर आप आज से पढ़ना स्टार्ट कर लोगे तो 95 परसेंट, नाइन्टी परसेंट कहीं नहीं गया है, आप आसानी से 95 परसेंट, नाइन्टी परसेंट यहाँ पे ला सकते हैं। अब 95 परसेंट लाने हैं, 90 परसेंट लाने हैं, तो पढ़ना कैसे है, क्या क्या पढ़ना है, ये तो आप लोगों को पता होना चाहिए। देखो पढ़ने के लिए आपको जो है वो सिलेबस वगैरह मैंने आपको ऑलरेडी दिया है, फिर से मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल रहा हूँ सिलेबस की, आप जाके सिलेबस को डाउनलोड करके सिलेबस को पढ़ना स्टार्ट कर लो। सिलेबस को पढ़ना नहीं है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आप अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर लो। अब प्रिपरेशन आपको स्टार्ट करनी है तो आपको कौन सी बुक्स पढ़नी पड़ेगी। देखिए अक्सर स्टूडेंट मुझे टेलीग्राम पे व्हाट्सएप पे भेजते रहते हैं बुक्स का फोटो, वो मार्केट में कोई जीएनएम की एक एमसीक्यू बुक आती है, दो तीन सौ रुपए की वो बुक आती है। हर स्टूडेंट जो भी 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, हर स्टूडेंट मुझे कुछ दिनों से उसका फोटो भेज रहा है कि भाई हमने ये वाली बुक लाई है, इससे हम अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्या हमारी सिलेक्शन हो जाएगी। देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, एमसीक्यू बुक कोई स्पेसिफिक बुक नहीं होती है, वो जस्ट आपको प्रिपरेशन बूस्ट करने के लिए, उससे आप अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल ना करें। ये गलतियां आप जो करते हो, एमसीक्यू बुक लाई के कोई भी मार्केट से सौ दो सौ रुपए की बुक लाई, उससे पढ़ना स्टार्ट किया, रट्टा मार दिया एमसीक्यूज को, फिर जब आप एंट्रेंस दे देने जाते हो फिर बोलते हो यार सिलेबस के आउट पेपर आया था, पेपर काफी टफ आया था। लास्ट में जब आपका रिजल्ट आता है तीस से चालीस पॉइंट्स आपके होते हैं, फिर आपको कहीं पे सिलेक्शन नहीं होती है, फिर आप कहते हो यार ये क्या हो गया, काउंसलिंग के पांच राउंड क्यों नहीं इन्होंने किए। तो वो जो आप एमसीक्यू बुक्स वगैरह ला, ला रहे हो मार्केट से, वो उसमें लिखा भी हुआ होगा ऊपर जीएनएम जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी, उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग उसको बनाया गया है, वो बीएससी नर्सिंग के सिलेबस के अकॉर्डिंग नहीं बनाया गया है। आप अच्छी तरह से उसको देख लो और कोई एक स्पेसिफिक बुक बिल्कुल ना पढ़ लो। अगर आप चाहते हो कि आपका स्कोर अच्छा हो तो उसके लिए आपको एनसीईआरटी के हिसाब से ही पढ़ना पड़ेगा। एनसीईआरटी के हिसाब से आपका पेपर आ जाएगा, या जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम होता है वो एनसीईआरटी के बेस पे होता है। कोई स्पेसिफिक एमसीक्यू बुक बिल्कुल मत पढ़ लो, पढ़ लो उसको, मैं नहीं कहता हूँ कि मत पढ़ लो, लेकिन साथ में आप प्रिपरेशन एनसीईआरटी के हिसाब से कर लो। एमसीक्यू बुक्स अगर आप पढ़ भी लोगे तो वो आपको अपनी प्रिपरेशन देखना देखने के लिए पढ़ो कि अगर मैं इस बुक को पढ़ रहा हूँ तो मुझे कितना, मतलब कितना मैं पानी में हूँ और कितनी मुझे प्रिपरेशन है, तो उसके लिए वो पढ़ लो। ऐसा नहीं कि आप किसी एमसीक्यू बुक से अपनी प्रिपरेशन कर लोगे, वो गलती बिल्कुल भी मत कर लें, फिर लास्ट में आपको तीस से चालीस का स्कोर रहेगा, फिर आप ये नहीं बोलना कि मेरा साल क्यों वेस्ट हो गया। तो पढ़ने के लिए आप जो है एनसीईआरटी बुक्स ही पढ़ लो, और सिलेबस जो आपका है वो नीट के अकॉर्डिंग है, जैसा नीट का सिलेबस है वही सिलेबस यहाँ पे भी है। और स्टूडेंट जो कह रहे हैं कि हम ऊपर ऊपर से पढ़ें या डीप में पढ़ें, देखिए आप स्टेट लेवल एंट्रेंस देने वाले हो, स्टेट लेवल पे आप एंट्रेंस दे रहे हो, तो ऑब्वियसली आपको डीप में ही पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप रट्टा मार के जाओगे डेफिनेशंस का और चले जाओगे एंट्रेंस देने, ऐसा कुछ भी नहीं होता। आप डीप में पढ़ लो, अच्छी तरह से डीप में पढ़ लो, डेप्थ में पढ़ लो, एंट्रेंस में ही नहीं काम आ जाएगा। जब आप नर्सिंग कर, नर्सिंग बीएससी नर्सिंग में जाओगे या किसी भी अदर पैरामेडिकल या टेक्नोलॉजी के कोर्स में जाओगे, उसमें आपका जो फर्स्ट ईयर का सिलेबस होता है वो यही आपका होता है, इलेवन ट्वेल्थ का होता है, काफ़ी सिलेबस मिलता जुलता होगा, वो आपको फर्स्ट ईयर में भी काफ़ी काम आ जाएगा। इसलिए जो अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो अच्छी तरह से डीप में इन डेप्थ आप अपना जो अपने आप अपनी तरफ से प्रिपेयर कर लो, डेप्थ में आप प्रिपेयर कर लो, डीपली आप पढ़ के जाओ टॉपिक्स को, आपको टॉपिक अच्छी तरह से समझ होना चाहिए, कंसेप्ट अच्छी तरह से समझ होना चाहिए। उसके बाद फिर आप उसके अकॉर्डिंग फिर एमसीक्यू बुक्स भी ला सकते हैं, बहुत सारी मार्केट में भी मिल जाएंगे।
और मैं भी आपको जब वो डिस्क्रिप्शन में बुक्स की लिंक दे रहा हूँ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, नीट के लेवल की बुक्स आपको एमसीक्यू बुक्स वहाँ से मिल जाएंगी। चैप्टर वाइज उसमें आपको एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे, हर चैप्टर के नीचे एमसीक्यूज देखने को मिलेंगे, हर चैप्टर वाइज आपको एमसीक्यूज देखने को, जाइए वहाँ से फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कीजिए, उनको भी चेक कीजिए। लेकिन प्रिपरेशन आप बिल्कुल एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग ही करना और नीट के अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन करना, ताकि आपको आगे चल के जो है वो सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि अभी आपके पास दस या पंद्रह दिन नहीं है, अभी आपके पास चार पाँच महीने, ये बहुत टाइम होता है। कोई उतना बड़ा आपको तीर नहीं मारना, यूपीएससी नहीं करनी है, एक छोटा सा बीएससी नर्सिंग का एंट्रेंस आपको देना है। पांच महीने अगर आप डिटेल में अच्छा अच्छी तरह से डेप्थ में पढ़ के जाओगे, नाइनटी नाइनटी फाइव परसेंट आपको डन है। और स्किम्स या GMC Srinagar, GMC Baramulla, GMC Jammu, GMC Anantnag में आपकी सिलेक्शन डन है। और अगर आपको इन अच्छे अच्छे जीएमसी में सिलेक्शन हो जाती है, स्किम्स में, जीएमसी श्रीनगर में, जीएमसी बारामूला में, तो आपको सीखने को भी बहुत अच्छा मिलेगा और आपकी लाइफ भी आगे चल के बहुत अच्छी तरह से सेट हो जाएगी और सेट हो जाओगे आप आगे चल के। इसलिए जो आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो उसको आप अच्छी तरह से पढ़ लो और टॉपिक्स को आप डिटेल में पढ़ लो, ऊपर ऊपर से डेफिनेशन रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, डेफिनेशंस काम नहीं आएंगी आपको, आपको डिटेल में पढ़ना होगा। और जो मैंने एमसीक्यू बुक्स हैं आप चाहें तो आप उनको पढ़ सकते हैं, क्योंकि वो नीट के अकॉर्डिंग बुक्स बनाई गई हैं, वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप उनको भी पढ़ सकते हैं। बाकी जो स्पेसिफिक बुक मार्केट में आती है जीएनएम की, वो एमसीक्यू बुक, उसको सिर्फ पढ़ के, उसको पढ़ के मत चले जाओ एग्जाम देने, स्कोर अच्छा नहीं आएगा, वो वैसी गलती बिल्कुल भी मत कर लो। उसको आप रख लो अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए, लेकिन उसी से आप अपनी प्रिपरेशन बिल्कुल भी मत करो। तो ये था आपका थोड़ा सा इसके बारे में, एंट्रेंस के बारे में जो मैंने आपको बता दिया। साढ़े सात मिनट का वीडियो हो गया, वीडियो को यहीं पे खत्म कर लूंगा और आगे भी आपको मैं ऐसे ऐसी वीडियोस देता रहूंगा ताकि आपकी प्रिपरेशन अच्छी तरह से। अभी पांच महीने हैं और पांच महीने का टाइम बहुत होता है, हम भी देख लेंगे कुछ टाइम बाद अगर हम एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट की तो कर लेंगे एमसीक्यू सीरीज स्टार्ट, उससे आपको थोड़ी सी प्रिपरेशन का पता चल जाएगा कि कितना आपने पढ़ा है और कहां तक आपकी प्रिपरेशन वगैरह है, वो हम आगे चल के देख लेंगे। फिलहाल वीडियो को यहीं पे खत्म कर लेंगे। कोई डाउट कोई कंफ्यूजन होगा मुझे कमेंट सेक्शन में बता।